एक aircraft carrier से take off और landing करना बहुती जादा मुश्किल माना जाता है। एक normal runway 2000 feet लंबा होता है जहां plane take off और land करना बहुत easy मना जाता है। वहीं अगर हम बात करें दुनिया के सबसे बड़े aircraft carrier की तो Gerald R. Ford का runway सिर्फ 300 feet लंबा है। इसलिए pilot को extra measures लेने पड़ते हैं। टेक off करने के लिए एक बहुती powerful और sophisticated system यूज़ किया जाता है जिससे catapult system कहा जाता है। इस system में plane के अगले wheel को attach करके उसे 240 km per hour की speed से carrier से launch किया जाता है। इस system को nuclear reactor से निकलने वाली steam से ही power किया जाता है। लेंडिंग के समय arresting wire को use किया जाता है, carrier पर तीन अलग-अलग wire होते हैं जिनने plane को पीछे लटक रहे rod से पकड़ लिया जाता है। इससे plane को slow करने में आसानी होती है।